Hello everyone, I am Rajesh Prasad और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फुटेज को मोर cinematic लुक दे सकते हैं। तो किसी भी वीडियो को cinematic लुक देने के लिए सबसे पहले आप कोशिश यही करें कि जब भी आप वीडियो शूट करते हैं आप फ्लैट प्रोफाइल पिक्चर पर उसको शूट करें। और जैसे कि कैमरे के अंदर पिक्चर स्टाइल होता है, जैसे स्टैंडर्ड होता है, न्यूट्रल होता है, मोनोक्रोम होता है, तो इसके अंदर आप कोशिश करिए कि आप फ्लैट प्रोफाइल पे खींचने की, क्योंकि आप फ्लैट प्रोफाइल या फिर सी लॉग में वीडियो को शूट करते हैं तो उसके अंदर आपको हाई डायनेमिक रेंज देखने को मिलती है, जिसकी वजह से जो color grading या कलर करेक्शन का जो ऑप्शन अपने पास होता है उसके अंदर काफ़ी हम इजीली और काफ़ी हद तक हम आगे तक जा सकते हैं। सो फिलहाल मैं आ चुका हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो ये है अपनी कंप्यूटर स्क्रीन और यहाँ पे एक मैं फुटेज दिखाता हूँ। मैंने आपकी एक फुटेज इंपोर्ट करी। हाँ, एक चीज़ और मैं बता दूँ कि मैं अपनी जितनी भी वीडियोज़ हैं वो एडिट करता हूँ प्रीमियम प्रो में, क्योंकि प्रीमियम प्रो एक काफ़ी बेहतरीन और अच्छा एडिटिंग सॉफ्टवेयर है। अगर आप यूट्यूब के लिए एक अच्छा एडिटिंग सॉफ्टवेयर ढूंढ रहे हैं तो I think Premiere Pro is a very good and best option. एक चीज़ ये है कि ये फ्री सॉफ्टवेयर नहीं है, इसके लिए आपको पे करना पड़ेगा। और अगर आप स्टार्टर हैं तो मैं तो यही कोशिश करूँगा आप अदर एडिटिंग सॉफ्टवेयर यूज़ कीजिए। तो चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो ये अपना वर्कस्पेस, तो ये है अपनी फुटेज। एक बार मैं प्ले करके दिखाता हूँ आपको। तो इस फुटेज में आपने ध्यान से देखा होगा, कि फुटेज ना शेक हो रही है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस फोटो को स्टेबलाइज करेंगे। तो उसके लिए क्या करेंगे, हम इफेक्ट में जाएंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे वार्प स्टेबलाइजर। वार्प स्टेबलाइजर सर्च करेंगे, ये आ गया। हम इसको अप्लाई करेंगे इसके ऊपर। यहाँ पे ये जो फुटेज है स्टेबलाइज हो रही है, यहाँ देखते हैं ये फुटेज स्टेबलाइज हो रही है। यहाँ पे कुछ सेटिंग है, आपको जैसे ये डिफ़ॉल्ट आता है वैसे छोड़ देना है। यहाँ पे जो स्मूथनेस है वो है 50%, इसको हम 50% पे छोड़ देना है इसको आपको। और यहाँ पे देख रहे हैं हो रहा है 10%, 11%। तो इसको जैसे ही पूरा स्टेबलाइज होता है उसके बाद मैं आपसे मिलता हूँ। सो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो मेरी फुटेज है वो स्टेबलाइज हो चुकी है। एक बार मैं दिखाता हूँ, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लग रहा है। पहले ये जो फुटेज कुछ ऐसी थी, शेकी हो रहा है।
सो अब हम क्या करने वाले हैं, इस पर एक एडजस्टमेंट लेयर अप्लाई करेंगे। हम एडजस्टमेंट लेयर अप्लाई करेंगे। तो cinematic लुक देने के लिए सबसे पहले हम इस पर क्या करेंगे, क्रॉप अप्लाई करेंगे। इफेक्ट में जाएंगे उसके लिए और सर्च करेंगे क्रॉप, और क्रॉप को हम एडजस्टमेंट लेयर पर लेकर आएंगे और क्रॉप की वैल्यू यहाँ पर टॉप से डालते हैं हम 10 और बॉटम से भी डालते हैं 10 10, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, बेसिक कुछ कलर करेक्शन करेंगे इसके अंदर। तो उसके लिए हम जाएंगे विंडो और ल्यूमेट्रिक कलर में, और इसका हम इस वीडियो फुटेज का स्कोप खोलते हैं, मेटा डाटा, अच्छा कलर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस ल्यूमेट्रिक स्कोप में ये हाईलाइट ठीक है और शेडोज में थोड़ी प्रॉब्लम है। तो हम इसको क्या करेंगे, बेसिक कलर करेक्शन में थोड़ा सा हल्का सा ब्लैक को डाउन करेंगे, ठीक है, और कॉन्ट्रास्ट ही हल्का सा दे देंगे, लुक देंगे, कॉन्ट्रास्ट हल्का सा हमने बढ़ाया, बाकी सारी चीज़ें ठीक है। अब हम जाएंगे एक इसको cinematic लुक्स देने के लिए हम क्या करने वाले हैं, इसके ऊपर लट अप्लाई करने वाले हैं। आप चाहें तो इसके अंदर प्री इंस्टॉल्ड लट भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे है ये जो है ये प्री इंस्टॉल्ड लट है, मेरे को ये ठीक लग रहा है। पहले आपको मैं दिखाता हूँ प्री इंस्टॉल्ड लट यूज़ करके, उसके बाद जो मैं अलग से जो लट यूज़ करता हूँ वो भी यूज़ करके दिखाता हूँ। इस पर क्लिक किया हमने और उसके बाद देखिए इसके इंटेंसिटी को हम हल्का सा कम कर देते हैं, अप्रोक्स 68। उसके बाद हम ये वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ आपको। ये पहले फोटोज कुछ ऐसी थी ये, अब ये color grading के बाद कुछ ऐसा हो रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब हम क्या करने वाले हैं, इसके अलावा हम ये प्री इंस्टॉल्ड लट है वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास कस्टम लट भी है, वो भी हम अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अप्लाई करता हूँ लट न्यू, मेरे पास ये वाला यूटिलिटी लट है, Canon C log to rec 709। ये देखिए, वाह, इसकी इंटेंसिटी को मैं 99 कर देता हूँ। अब ये इसको हम प्ले करके दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए, ये ऐसे था पहले, अब ऐसे हो गया, ये ऐसे था पहले, ऐसे हो गया।
ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इसके अंदर एक चीज़ हम और कर सकते हैं, कर्व अप्लाई कर सकते हैं। तो कर्व के अंदर जैसे ये वाला ह्यू वर्सेस सैचुरेशन को हमने इस वाले कलर को टिक किया, ये शिफ्ट दबा के हमने क्लिक किया और हल्का सा इसके सैचुरेशन को बढ़ा दिया। उसके बाद हमने ये इस पर क्लिक किया वाटर पे, आ जाओ, ये नहीं हो रहा। उसके बाद हम जा सकते हैं कलर व्हील के अंदर, हमने शेडोज़ को थोड़ा ब्लूइश कर दिया और हाई मिड टोन को थोड़ा रेडिश और ये थोड़ा ऑरेंज इस टाइप ले गए। उसके बाद देखते हैं ये पहले फुटेज ऐसी, अब इसको हम चलाते हैं, देख रहे हैं ना, पहले ऐसी थी फुटेज, अब ऐसी होगी, पहले ऐसी थी फिर अब ऐसी होगी। सो इस तरीके से क्या कर सकते हैं कि आप अपने फुटेज को काफ़ी ज़्यादा cinematic लुक दे सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, वार्प स्टेबलाइज़र यूज़ किया, जिससे क्या हुआ कि जो मेरी फुटेज शेकी थी वो स्टेबलाइज हो गई, ठीक है। दूसरा मैंने क्या किया कि क्रॉप इफेक्ट अप्लाई किया, मैंने क्रॉप इफेक्ट में जाके क्रॉप अप्लाई किया, उसके ऊपर टॉप में मैंने 9 दिया, मतलब मेरे कहने का मतलब क्रॉप बार यूज़ किए। और तीसरा जो मैंने क्या किया है, इसके ऊपर लट अप्लाई किया। लट अप्लाई करने से क्या होता है कि आप इंस्टेंटली अपने फुटेज को cinematic लुक्स दे सकते हैं। बशर्ते इस बात का आपको ध्यान रखना है कि आप कभी भी वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो वो फ्लैट प्रोफाइल पे करें। उसके अलावा मैंने थोड़ी सी ट्यूनिंग की अपने कलर व्हील में जाके और थोड़ा सा कर्व्स में जाके, उसके बाद आप एक बहुत ही बेहतरीन cinematic लुक ले सकते हैं। सो इस तरीके का आप ट्यूटोरियल फर्दर देखना चाहते हैं तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और एक चीज़ और मैं कहना चाहता हूँ कि बलिया से एक वीडियो बनाते हैं, RK बलिया नाम से है, उनकी मैंने फुटेज देखी है, काफ़ी ज़्यादा शेकी हमेशा रहती है क्योंकि उनके पास फ़िलहाल अभी गिम्बल नहीं है, जिसकी वजह से वो उनकी फुटेज जो होती है शेकी रहती है। तो मैं छोटे से एक सजेशन देना चाहूँगा कि प्लीज़ आप वार्प स्टेबलाइज़र यूज़ करें। वार्प स्टेबलाइज़र यूज़ करने के बाद क्या होगा कि काफ़ी हद तक आपकी जो फुटेज है वो स्टेबलाइज हो जाएगी। सो I hope कि जो वीडियो थी आप सभी लोगों को अच्छी लगी होगी। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आप इस तरीके के फर्दर ट्यूटोरियल जानना चाहते हैं, ट्यूटोरियल चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, I will definitely tell you. So आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.